सो, अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर आई। क्वेश्चन पे ध्यान से देखो, देखो यहाँ पे सिक्स है और यहाँ पे twenty four upon forty nine है। लेट से अगर मैंने यहाँ पे सिक्स इंटू फोर होता है ट्वेंटी फोर, तो अगर मैंने सिक्स कॉमन ले लिया तो यहाँ पे फोर बच जाएगा, तो और यहाँ पे वन, तो इसको इसी तरीके से करना है। लिखो यहाँ पे सिक्स मैंने कॉमन ले लिया तो ब्रैकेट में वन माइनस फोर अपॉन में फोर्टी नाइन ए स्क्वायर। तो ध्यान से देखो यहाँ पे वन स्क्वायर और यहाँ पे four upon forty nine A square हो गया, तो हम फोर को टू अपॉन सेवन लिख सकते हैं बिल्कुल। कैसे देखो, six one square minus two upon seven A square है ना, ये पूरे का स्क्वायर कर दो। इस तरीके से A square minus B square बन गया। A square minus B square का फॉर्मूला हमें पता है क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो इसी तरीके से लिखो six one plus two upon seven A और one minus two upon seven A. तो इस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर आई को बहुत ही आसानी से कर लिया। क्वेश्चन नंबर जे पे ध्यान दो, seventy five x square minus three x minus Y का स्क्वायर। ये देखो यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे twenty five into seventy five होता है, तो अगर मैंने थ्री को ब्रैकेट से बाहर ले लिया तो बचेगा क्या अंदर, ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर माइनस यहाँ पे तो वन बच जाएगा, एक्स माइनस वाई का स्क्वायर। अब देखो यहाँ पे अगर मैंने यहाँ पे लिखा फाइव एक्स का स्क्वायर माइनस एक्स माइनस वाई का स्क्वायर, तो यहाँ पे A square minus B square बच गया है ना। तो बस इसको ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्म में लिख देना है। तो लिखो यहाँ पे five x plus x minus Y और five x minus x minus Y. अब ये ब्रैकेट में है तो इसको ब्रैकेट के बाहर करना है ना, तो यहाँ पे फाइव एक्स इस प्लस का मल्टीप्लाई यहाँ होगा तो प्लस एक्स और यहाँ माइनस में होगा तो माइनस वाई, इस तरीके से हो गया। सेम यहाँ पे फाइव एक्स माइनस यहाँ पे माइनस का मल्टीप्लाई माइनस एक्स, इस माइनस का मल्टीप्लाई अंदर होगा तो प्लस वाई। तो ये था हमारा question number J. Question number K पे ध्यान दो, यहाँ पे टू पी प्लस क्यू का whole square minus P minus Q का होल स्क्वायर। अभी देखो अपने आप में ही यहाँ पे A square minus B square अपने आप में ही ये क्वेश्चन बोल रहा है, तो लिख दो यहाँ पे टू पी, ये ए स्क्वायर हो गया, ये माइनस बी स्क्वायर, तो यहाँ पे लिखो two P plus Q plus P minus Q है ना, ये पूरा हमें ऐसे लिखना है। एक बार ये ए हो गया, ये बी हो गया ना, तो ए प्लस बी, अब एक बार ए माइनस बी लिखना है, तो two P plus Q minus P minus Q और ये ब्रैकेट में, तो ए प्लस बी और ए माइनस बी। अब क्या करना है, इसको ब्रैकेट से बाहर करना है, तो लिखो टू पी प्लस क्यू, इस प्लस का मल्टीप्लाई अंदर होगा तो प्लस पी और ये प्लस माइनस माइनस क्यू, तो ये हो गया है हमारा। सेम यहाँ पे टू पी प्लस क्यू, इस माइनस का मल्टीप्लाई यहाँ माइनस पी माइनस माइनस यहाँ पे प्लस क्यू हो जाएगा। अब देखो जो सेम है यहाँ पे प्लस क्यू है, यहाँ पे माइनस क्यू, तो ये कट जाएगा, और ये two p plus p three p हो जाएगा हमारे पास। और यहाँ पे प्लस क्यू है, यहाँ पे प्लस क्यू है तो टू क्यू हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे टू पी प्लस है और ये पी माइनस, तो यहाँ पे बचेगा क्या, पी बचेगा, पी प्लस टू क्यू, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से कर लिया। क्वेश्चन नंबर एल पे फोकस करो, यहाँ पे आर की पावर फोर माइनस वन की वन लिखा है, तो वन की कुछ भी पावर नहीं लिखी, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखो आर की पावर टू और उसकी पावर टू, ठीक है, क्योंकि जब हमने किसी की पावर टू लिखी है और ब्रैकेट देके किसी की पावर लिखी है तो वो मल्टीप्लाई हो जाता है, टू टू जा फोर, तो वापस फोर हो जाएगा। तो इसको हम बना सकते हैं वन की पावर टू और वन की पावर टू, तो ये फिर से हो गया a square minus b square. तो इसको हम कैसे करेंगे, लिखो यहाँ पे आर स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर और एक बार आर स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। ये हमने लिखा a square minus b square, है ना, a square minus b square का फॉर्मूला ए प्लस बी और ए माइनस बी। अब ये तो सेम रहेगा r square plus one square, but ये फिर से हो जाएगा आर प्लस वन और आर माइनस वन, ठीक है। तो ये था हमारा question number L. Question number M है सिक्सटीन ए की पावर फोर माइनस बी की पावर फोर, तो इसको भी हम सेम जैसे एल किया है ना, इस, तो हम फोर ए की पावर टू और उसकी पावर टू करेंगे। तो यहाँ पे फोर फोर या सिक्सटीन होता है, तो फोर ए की पावर टू और इसकी पावर टू माइनस बी की पावर टू और इसकी पावर टू। तो अब ये a square minus b square हो गया, लिखो four a square plus b square और यहाँ पे फोर ए स्क्वायर, नहीं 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 हाँ हाँ ठीक है, four a square minus b square, a plus b और ए माइनस बी हो गया ना। अब आप सोचेंगे मैं स्क्वायर क्यों लिख रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे दो बार है ना, तो इसलिए लिखना पड़ेगा। तो इसको एज इट इज लिखो four a square plus b square और ये हो जाएगा फिर से टू ए प्लस बी और टू ए माइनस बी। आया समझ में मैंने कैसे किया, क्योंकि टू की स्क्वायर ही तो फोर होता है ना, तो टू का स्क्वायर फोर होता है, इसलिए a square minus b square, a plus b और ए माइनस बी हो गया। तो ये जब भी पावर फोर दिया है तो आपको इस तरीके से करना पड़ेगा। फोर की जगह एट दिया है तो फिर हम उसको उस तरीके से करेंगे। सो क्वेश्चन नंबर एन पे ध्यान दो, देखो यहाँ पे x square minus nine y square plus six y minus one है, ठीक है। सो अगर हमने एक्स स्क्वायर यहाँ पे लिखा और इन सबको ब्रैकेट में करके माइनस कॉमन ले लिया तो ब्रैकेट के अंदर का जो साइन है वो चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखो माइनस ब्रैकेट में nine y square minus six y और यहाँ पे माइनस है तो प्लस वन। अब ध्यान से देखो ये हमें क्या मिल गया, यहाँ पे नाइन है तो थ्री वाई स्क्वायर हो जाएगा, थ्री वाई का whole square nine y square हो जाएगा और ये टू ए भी हो जाएगा क्योंकि टू थ्री जा सिक्स होता है और ये वन का स्क्वायर हो गया। तो ये तुम्हें नहीं लग रहा है कि यहाँ पे x square minus three y minus one का होल स्क्वायर चल रहा है? अगर मैंने इसको एक्सप्लिट किया, देखो थ्री वाई का क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा ना, ए स्क्वायर में क्या होता है नाइन वाई स्क्वायर, लेट से मैंने थ्री वाई का ही स्क्वायर लिख दिया है ना समझाने के लिए, ए स्क्वायर और ये बी है ना, तो यहाँ पे प्लस बी स्क्वायर ठीक है, और माइनस टू ए भी होता है two into three y into one. तो ध्यान से देखो इसका क्या हो जाएगा, nine y square plus one square minus two three जा सिक्स वाई। तो यही तो वापस मिल गया ना हमें, तो हम इसकी जगह तो ये लिख ही सकते हैं। अब देखो ये मैंने समझाने के लिए लिखा। अब यहाँ पे क्या बन गया, a square minus b square. तो इसको हम कैसे लिखेंगे, यहाँ पे लिखो x, यहाँ पे ये ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्म में लिखना है, तो यहाँ पे लिखो x plus three y minus one और यहाँ पे x minus three y minus one. अब ब्रैकेट रिमूव करना है तो x प्लस थ्री वाई और यहाँ पे माइनस वन और यहाँ पे x माइनस थ्री वाई, इस माइनस का मल्टीप्लाई यहाँ होगा तो प्लस वन, तो हमारा ए इसका आंसर आ गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ओ पे ध्यान दो, यहाँ पे m minus four m a plus b का होल स्क्वायर लिखा है, तो इन दोनों में जो है माइनस इसको डिफ्रेंशिएट कर रहा है, तो अगर मैंने m कॉमन ले लिया तो क्या बचेगा, one minus four a plus b का स्क्वायर, ठीक है, और वन का स्क्वायर वन ही होता है, और फोर को हम टू के फॉर्म में लिख सकते हैं, तो ए वन का स्क्वायर, यहाँ पे लिखो टू ए प्लस बी का स्क्वायर, तो सेम आपके आपको यही मिलेगा। तो आप लिख सकते हो यहाँ पे one plus two a plus b, ठीक है, और यहाँ पे one minus two a plus b, है ना। अब क्या करना है, ब्रैकेट रिमूव करना है, तो यहाँ पे लिखो one plus two a plus b, यहाँ पे one minus two a plus b. Further आप इसको करोगे तो टू वन जा टू, यहाँ पे टू ए हो जाएगा, और ये साथ साथ एम लिखने लिखते चलो नहीं तो भूल जाओगे, ठीक है। यहाँ पे one plus two a plus two b, one minus two a, यहाँ पे प्लस लगाओ, और one two into two b. So यहाँ पे हमारा इस ये आंसर हो गया। I hope आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। आ, अच्छा यहाँ पे माइनस था ना, तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा, एक चीज और ध्यान देना, मैं एक बार फिर से बता दे रही हूँ। देखो यहाँ पे मैंने फोर कॉमन लिया, वन माइनस एम कॉमन लिया, तो one minus four a plus b का स्क्वायर हो गया, तो वन का स्क्वायर वन ही होता है, फोर की जगह मैंने टू लिख दिया, तो इसलिए ब्रैकेट लगा दिया, इन दोनों का स्क्वायर हो गया, टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा। अब यहाँ पे a square minus b square हो गया, तो a square minus b square का फॉर्मूला होता है a plus b a minus b, ठीक है। A plus b a minus b हो गया। अब इस प्लस का मल्टीप्लाई अंदर करोगे तो इस तरीके से इस ब्रैकेट को रिमूव कर देना है, फिर इस टू का मल्टीप्लाई ब्रैकेट के अंदर करोगे तो ये आ जाएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर पी पे ध्यान दो, A square minus B square plus two A plus one है। अब इसको एक तरफ करो, ए स्क्वायर पहले ए वाले को एक साइड करो, A square plus two A plus one और माइनस बी स्क्वायर। अब यहाँ पे इस पूरे पे ध्यान देना, ये आपको मिलेगा ए प्लस वन का होल स्क्वायर। कैसे, जब मैंने इसको किया खोला तो यहाँ पे A square plus one square plus two into A होगा ना, और इंटू वन, तो वापस यही तो आ गया ना हमें, तो इसलिए मैंने इसकी जगह ये लिख दिया। अब यहाँ पे ए प्लस वन का whole square minus B square, तो फिर से कर दो A plus B A minus B, A plus one plus B और यहाँ पे A plus one minus B, right. Question number G पे ध्यान दो, F square minus one plus nine G का square minus six F G. तो पहले हम ये जो है एफ जी और ये जो है ना एक तरफ करेंगे। लिखो यहाँ पे एफ का स्क्वायर प्लस नाइन जी का स्क्वायर और यहाँ पे माइनस सिक्स एफ जी और ये जो वन है ना यहाँ पे लेके आओ। अब इन सब पे ध्यान दो, ये किसका होल स्क्वायर बन रहा है, किसके होल स्क्वायर को अगर आप ओपन करते हो तो मिलेगा। ये है ए स्क्वायर, ये है बी स्क्वायर और ये माइनस टू ए बी है। कैसे, अगर मैंने एफ माइनस थ्री जी का होल स्क्वायर किया तो वापस से आपको यही मिलेगा, ठीक है, ए स्क्वायर और थ्री का स्क्वायर करोगे नाइन जी स्क्वायर और ये टू, टू थ्री जा सिक्स और एफ जी, ठीक है, माइनस वन। अब फिर से A square minus B square मिल गया, तो लिखो F minus three G plus one और F minus three G minus one. इतना आसान क्वेश्चन था। अब आर करते हैं इसी तरीके से, नाइन एक्स प्लस वाई का square minus sixteen x minus Y का स्क्वायर। अब देखो ये बहुत ही ईजी है, यहाँ पे A square minus B square बन रहा है। यहाँ पे लिखो थ्री एक्स प्लस वाई और plus four x minus Y, ठीक है, ये ए प्लस बी हो गया। अब ए माइनस बी क्या हो जाएगा, three x plus Y minus four x minus Y. अब बस ब्रैकेट रिमूव करना है और ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई करना है। Three into x, three x plus three Y plus four x minus four Y, ठीक है। अब इसी तरीके से यहाँ पे three x plus three Y minus four x minus four Y, इस माइनस का मल्टीप्लाई यहाँ पे होगा तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब ध्यान से देखो, इस ब्रैकेट, इस वाले प्लस और इस वाले माइनस को भी रिमूव करना है हमें, तो वापस लिखो three x plus three Y plus four x minus four Y, यहाँ पे three x plus three Y, इस माइनस का मल्टीप्लाई यहाँ होगा तो क्या हो जाएगा, minus four x minus four Y.
ठीक है। अब जो जो सेम है उनको बस प्लस माइनस कर देना है। ये थ्री वाई प्लस में है और ये फोर वाई माइनस में है, ठीक है। और ये three plus four seven x हो जाएगा और इसमें से इसमें से ये सब्ट्रैक्ट होगा तो यहाँ पे माइनस वाई हो जाएगा। और यहाँ पे थ्री प्लस, यहाँ पे थ्री एक्स है, यहाँ पे माइनस फोर एक्स है, तो फिर ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। यहाँ पे फोर वाई है और यहाँ पे प्लस थ्री वाई है। यहाँ पे मैंने कुछ तो गड़बड़ करी है शायद से, माइनस, एक सेकेंड देखने दो मुझे। इस माइनस का मल्टीप्लाई यहाँ वो फोर एक्स हुआ, इस माइनस का मल्टीप्लाई, अच्छा मैंने तो मल्टीप्लाई इसको बाद में करना था ना, फोर का मल्टीप्लाई किया था मैंने, यहाँ पे फोर का पहले किया है, माइनस का तो अब करेंगे, इस माइनस का यहाँ होगा तो ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। पहले सही किया था, बाद में गड़बड़ कर दिया। अब देखो अब क्या हो जाएगा, ये दोनों सेवन हो जाएंगे, सेवन वाई, और यहाँ पे माइनस एक्स हो जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। बाय।